दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ऑनलाइन स्टडी एरा पे। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और आप सभी अपनी मेहनती, अपनी जो भी जिस फील्ड में आप वर्क कर रहे हो उसमें आप, आप पूरी तरह से डेडिकेटेड हो गए, फोकस हो गए अपने वर्क में। और मैं भी ये ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आप सब हमेशा खुश रहें, आप अपनी काम में सफलता प्राप्त करके आगे बढ़ें। तो जैसा कि आज का हमारा जो Video होने वाला है वो क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए बिहार बोर्ड से जो बिलोंग कर रहे हैं, जिनके लिए मैं इंग्लिश का ये सीरीज़ चला रहा हूँ। और दोस्तों, मैं आप सबसे वादा करता हूँ, यदि आप पूरी मेरी Video देखते हो एग्ज़ाम के अंत अंत तक, तो मैं आपको 2022 के एग्ज़ाम में बिल्कुल 90 लाने में 100% मेरी Video आपको हेल्प करने वाली है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारे आगे की क्वेश्चंस के साथ। दोस्तों, ये यदि आपको ये Video अच्छा लगे तो प्लीज़ गाइस इस चैनल को SUBSCIBE करना बिल्कुल ना भूलें, और यदि Video अच्छा लगे तो Video को Like भी अवश्य करें, जो कि मेरा चैनल का नाम है ऑनलाइन स्टडी एरा, जो कि अब सबका चैनल है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा गाइस, आप लोग पूरा Video अंत तक जरूर देखो। यदि आप अंत तक नहीं देखोगे तो आपको रटेगी एक भी क्वेश्चन नहीं, लेकिन यदि आप अंत तक रटोगे तो आप रटना नहीं है, देखना है, तो देख के आओ ना, आपको एक एक प्रश्न याद हो जाएंगे। ये मेरा वादा है आपसे, 100% इस चीज़ की मैं गारंटी लेता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 से। फर्स्ट क्वेश्चन है, wealth and luxuries do not make a dash happy. Wealth का मतलब होता है धन और लग्जरी आराम। जैसे आप लोग देखते होंगे बस वगैरह पे बड़ी बड़ी जो बसें होती है उस पर लिख, लिखा हुआ देखते होंगे two by two luxury coaches. तो मतलब क्या होता है लग्जरी का मतलब होता है आराम, जैसे कि बहुत आराम। वेल्थ मतलब धन, तो आराम और धन किसको खुश नहीं कर सकता। चिड़िया को कभी आराम और धन से कोई मतलब ही नहीं होता, गाय को आराम धन से कोई मतलब नहीं। ये सब जो होते हैं मनुष्य को, मनुष्य को कितना भी आराम या धन मिल जाए वह कभी खुश हो ही नहीं सकता है। Next question number 2, Gandhi ji went to Champaran in. Gandhi ji जो है Mahatma Gandhi, वो चंपारण जाते हैं कौन से ईस्वी में? तो गांधी जी जो चंपारण गए हैं वो 1917 में जाते हैं, 1917 में। The people of Europe are inspired by dash and Roman writers. जो यूरोपीय जनजाति थे, जो यूरोपीय वासी जो थे, उन्होंने किस, वो किससे इंस्पायर हुए, किससे प्रेरित हुए, किसकी वह सिविलाइजेशन को देख के अपने आप को उसमें ढालने की कोशिश की है। तो यूरोप के जो लोग थे वह ग्रीक और रोम, ग्रीक और रोम मतलब ग्रीस और जो रोम जो कंट्री है उस दोनों की सभ्यता को जो है अपने अंदर ढालने की कोशिश की। तो आप ध्यान रखेंगे यूरोपीय जनजाति ग्रीक और रोम से जो है इंस्पायर हुए थे। Question number 4, the invention of dash proved a milestone in our development. Invention का मतलब आविष्कार होता है, किस चीज़ की आविष्कार ऐसा साबित कर दिया, क्या साबित कर दिया कि हमारा जो हम जो विकास, जो हम लोग डेवलपमेंट की ओर आगे जो जा रहे हैं उस डेवलपमेंट में हम, हमारी बहुत नज़दीकिया दूरी आ रही है। अब आप लोग माइलस्टोन नहीं समझ पा रहे होंगे। अब जैसे कि आप लोग देखते होंगे रोड पे जब चलते हो तो इस तरह से आप रोड पे ये देखते होंगे लिखा हुआ यहाँ पे ऐसे लिखा होता है लखनऊ कितना यहाँ पे 520 किलोमीटर, इस तरह से लिखा हुआ आप लोग जरूर कहीं ना कहीं देखते होंगे। फिर आप जाओगे आगे तो लखनऊ 519 किलोमीटर, लखनऊ 518 किलोमीटर, तो इसी को हम माइलस्टोन कहते हैं, ठीक है ना। तो जब ही हम रोड पे अगर चलते रहते तो हम इसको बड़ी उत्सुकता से देखते थे ताकि ये कब जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाए, ये 500 से कब 1 पे आ जाए, 100 पे आ जाए, 100 से कब ये 0 पे आ जाए। तो ये जो चीज़ है, आग की जब खोज कर लिया आदि मानवों ने तो उनसे लगने लगा कि वह अब बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की ओर बढ़ रहे हैं। वैसे ये क्वेश्चन लेसन 1 का नहीं है, ये क्वेश्चन आपका किसी और लेसन का आ गया है। Mahatma Gandhi wrote different articles for, Mahatma Gandhi ने आर्टिकल्स लिखे, लेख लिखे हैं, किस चीज़ पे लिखे हैं? तो Mahatma Gandhi जो लेख लिखे हैं वो यंग इंडिया पे बहुत तरह के आर्टिकल्स, बहुत तरह के उन्होंने टिप्पणी, बहुत तरह का ऐसे निबंध लिख रखा है। नेक्स्ट एक और चीज़ में ध्यान रखेंगे, चलो मैं आगे आपको यहीं भी बता देता हूँ, जो Indian Civilization and Culture है यह एक प्रकार का जो है आपका बनता है। ये क्या बनता है? तो ये आपका एक टाइप का बनता है ऐसे, ये एक प्रकार का एक निबंध बनता है, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखेंगे। Civilization points out to man, civilization जो है, सभ्यता जो है मनुष्य को इंगित करता है, सूचित करता है, किस चीज़ की ओर सूचित करता है? द पाथ ऑफ ड्यूटी, कर्तव्य की रास्ता, कर्तव्य की राह की ओर उसे जो है इशारा देता है, कर्तव्य की राह की ओर चलने का उसे वह इंगित करता है। To observe morality is to attain mastery over, यदि हमारे अंदर नैतिकता चाहिए, नैतिकता अगर हम लाना चाहते हैं तो हमें किस चीज़ पे मास्टरी, किस चीज़ का जो है ना हमें पूरी तरह से ज्ञान होना चाहिए, तो हमें किस चीज़ पे अपनी हुकूमत चलानी चाहिए, तो हमारे माइंड्स एंड पैशंस, हमारी जो दिमाग है उसको अपने अंदर में पहले तो अब माइंड को कंट्रोल करना होगा, और पैशंस इट मीन्स शौक को, जो हमारी जो शौक है ना उसे थोड़ी सी लिमिटेशन के साथ रखना होगा। यदि हम इस दो चीज़ को अगर हम लिमिट नहीं कर पाते हैं तो हम कभी खुश नहीं रह पाएंगे, क्योंकि आज आपने आज एक पच्चीस हज़ार का फ़ोन खरीद लिया, फिर आप कल किसी को देखोगे अरे पैंतीस हज़ार का चला रहा तो आपकी फिर माइंड वहाँ पे जाएगी। तो इसीलिए माइंड और पैशन, पैशंस, जो पैशन होता है ना, शौक होता है, उस चीज़ को हमें जो है लिमिटेशन लगाना चाहिए, इस चीज़ को रोक के रखना चाहिए। Next question number 8, the mind is a restless bird. दिमाग एक आराम विहीन चिड़िया की तरह। आप चिड़िया को देखो, कितना भी आप चिड़िया के घर में घोंसले में उसके जाके उसके लिए खाने का सामान उसका घोंसला बना के छोड़ दो, चिड़िया कभी नहीं घोंसले में बैठेगी, क्योंकि उसकी आदत हो चुकी है वो बार बार जाना फिर भी कुछ लेके आना। ऐसा नहीं उसका घोंसला बना हुआ है तो अब नहीं कुछ लेके आएगी, वह फिर जाएगी तो कुछ तिनका उठा के लाएगी। तो दिमाग भी उसी की तरह, हमारा दिमाग भी एक रेस्टलेस बर्ड की तरह है, विच ऑलवेज रिमेन्स, जो हमेशा रहता है, क्या रहता है, अनसेटिस्फाइड, असंतुष्ट रहता है। वह मतलब कभी संतुष्ट होता ही नहीं, कितना भी उसको दे दो ना वह संतुष्ट होने की वह जिद मतलब ठान रखा है कि मुझे संतुष्ट होना ही नहीं है।
Question number nine, happiness is largely a, जो खुशी है, जो खुशी प्रसन्नता जो है वो एक तरह से निर्भर करता है। वो आपको पैसे से कभी खुशी नहीं मिलने वाली। आपके पास धन दौलत शौक ऐश आराम ये सबसे पैसे खुशी कभी नहीं मिलती है। तो खुशी किस चीज़ से मिलती है? तो यह एक मेंटल कंडीशन, एक हमारे दिमाग की स्थिति पर आधारित है। अगर हम अपने दिमाग में मान लें कि नहीं हम इस चीज़ में संतुष्ट हैं तो हम खुश हैं, बाद में हमारे पास करोड़ों की दौलत आ जाए तो हम कभी खुश नहीं हो पाएंगे यदि हमारा दिमाग उस चीज़ को एक्सेप्ट ना करे तो। Question number ten, modern civilization is the worship of, जो आधुनिक जो सभ्यता जो है वह किस चीज़ की पूजा है? तो आधुनिक जो सभ्यता है वह पूजा है मटेरियल्स की, मतलब वस्तुओं की। आज के समय आप सुबह से उठते हो और रात तक जब तक सोने के लिए जाते हो तब तक देखो आप एकदम पूरी तरह से मटेरियल्स पे आधारित हो। कैसे सर, नहीं समझ में आया? समझेंगे। सुबह उठते हो आप पानी के लिए जाते हो, चापाकल से निकालते हो। क्या क्या है चापाकल? एक मशीन है। पहले लोग किस चीज़ से निकालते थे? तो कुआँ से, तो वो मशीन नहीं था, लेकिन अभी चापाकल से निकाल रहे, मशीन है, मोटर का यूज़ कर रहे, मशीन है। रात में सोने के लिए जाती हैं, फ़ैन यू फैन ऑन करते हैं, हीटर ऑन करते हैं, कुछ भी करके हम सोने के लिए भी जाते हैं तो भी मशीन का यूज़ लेते हैं। हमें ऑफिस जाना होता है, स्कूल जाना होता है, हम साइकिल बाइसिकल कार वगैरह का यूज़ करते हैं, तो सभी जगह मशीन से घिरे हुए हैं। तो मॉडर्न सिविलाइजेशन पूरी तरह से आधारित हो गई है मटेरियल्स पे। Mahatma Gandhi was more a dash than a politician. Mahatma Gandhi क्या थे, किससे? पॉलिटिशियन के से तुलना में, पॉलिटिशियन की तुलना में वह ज़्यादा क्या थे? तो Mahatma Gandhi जो थे एक स्पिरिचुअल लीडर थे। वह एक पॉलिटिशियन से ज़्यादा एक स्पिरिचुअल लीडर थे, मतलब वह पॉलिटिशियन कम और एक स्पिरिचुअल लीडर, मतलब एक आध्यात्मिक नेता के रूप में ज़्यादा उभरते थे। Question number twelve, Gandhi ji used as the chief weapons. Gandhi ji ने प्रयोग किया चीफ वीपन, मुख्य मुख्य हथियार, मुख्य मुख्य औजार के रूप में किसके विरोध? तो ब्रिटिश के विरोध में। कौन सा ऐसा जो उनका मुख्य हथियार था? तो उनका दो मुख्य हथियार था, एक था ट्रूथ मतलब सत्य और नॉन वायलेंस और हिंसा, मतलब उनको हिंसा तो पसंद ही नहीं थी, तो ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस जो है उनकी दो हथियार थी, चीफ वीपन्स थी, किनके अगेंस्ट? तो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में। Thirteen, our ancestors dissuaded us from, हमारे जो पूर्वज जो थे, एंसेस्टर्स का मतलब था पूर्वज, और इसी का एक और इंग्लिश होता है फोर फादर्स भी, ठीक है। तो हमारे जो पूर्वज जो थे वह हमें सबको दूर रखते थे, डिस्यूड रखते थे फ्रॉम, किस चीज़ से दूर रखते थे? तो लग्जरीज एंड प्लेजर, आराम से और खुशी से, जिस तरह की आनंद जो होती है उस सब चीज़ों से दूर रखते थे, क्योंकि वो जानते थे यदि हम इस चीज़ में लग गए ना तो हमारी चाहतें बढ़ती जाएगी, हम दिन प्रतिदिन लालची बनते जाएंगे और हम कभी संतुष्ट रह ही नहीं पाएंगे। In ancient days the common people followed, पुराने ज़माने में जो पूर्वज जो थे हमारे, जो वो फॉलो करते थे, वो मानते थे, वो अपनी दैनिक जीवन को जीते थे, किस चीज़ के आधारित पर? तो एग्रीकल्चर, खेती बाड़ी पर वह फॉलो करते थे, अपनी दैनिक कार्य जो है वह खेती बाड़ी से किया करते थे। गाइज यदि आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ गाइज लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें इस Video को, और यदि आपने अभी तक SUBSCIBE नहीं किया, आप नए हो इस चैनल पे, तो प्लीज़ गाइज SUBSCIBE का जो बटन है ना वो सब दबा देना प्यार से। मॉडर्न सिविलाइजेशन, अरे ये क्वेश्चन आई थिंक रिपीट हो चुका है। Question number 16, Indian civilization and culture has been written by, ये किनके द्वारा लिखी गई है? तो Indian civilization culture Mahatma Gandhi ji के द्वारा लिखी गई है। और ध्यान रखेंगे Indian Civilization and Culture यह एक प्रकार का आपका जो बनता है वह ऐसे बनता है। In ancient days the common people enjoyed, पुराने ज़माने में जो लोग जो थे वह इंजॉय करते थे, किस चीज़ को इंजॉय करते थे, आनंद लेते थे। तो ट्रू होम रूल मतलब वास्तविकता, जो गांव का जो वास्तविकता, जो खुशी होती है गांव का, उस चीज़ का वो आनंद लेते थे। आज देखो आप सब लोग शहर की ओर भाग रहे हैं, क्या शहर में वो खुशी मिल पा रही है? नहीं मिलती है। गाँव में एक फैमिली के साथ रहने में जो खुशी मिलती है वो उनको वह खुशी से वह बहुत ही वंचित होते जा रहे हैं। The tendency of Indian civilization is to elevate, जो टेंडेंसी है, प्रवृत्ति है भारतीय सभ्यता का प्रचार, एलावेट विस्तृत करना, क्या विस्तृत करना? तो एलावेट मोरल विंग, जो भारतीय सभ्यता जो है उसका टेंडेंसी है, प्रवृत्ति है नैतिकता को प्रचार प्रसार करना, नैतिकता को फैलाना, मॉरलिटी को फैलाना। इंडियन सिविलाइजेशन इज, भारतीय सभ्यता है वो क्या है? भारतीय सभ्यता गॉडलेस, भगवान विहीन। अरे हम लोग पूरी तो भगवान पे विश्वास रखते हैं, इसीलिए हो जाएगा इसका right answer option number B, based on belief in God. भारतीय जो सभ्यता, जो इंडियन सिविलाइजेशन है वह पूरी तरह से भगवान में विश्वास पर आधारित है। Question number 20, Gandhi ji died at the hands of a fanatic on. Gandhi ji की मृत्यु होती है, कब होती है? तो गांधी जी की मृत्यु जो होती है हमें आज़ादी के जस्ट अगले साल, तो इट मीन्स थर्टीथ जनवरी 1948, जिसे हम लोग मार्टरिस डे के रूप में भी मनाते हैं। दोस्तों इससे पहले मैंने समरी का भी वीडियो किया हुआ है, यदि आप उसने देखा नहीं है तो जाकर उसे देख लो, आपको वह पूरी समरी समझ में आ जाएगी, इट मीन्स पूरी लेसन समझ में आ जाएगी। और ये ऐसे करके मैं आपको एक एक लेसन, सभी लेसन्स में आपको जरूर करवा दूंगा। और ध्यान रखेंगे गांधी जी का जन्म जो होता है वह सेकेंड अक्टूबर 1869 में होता है, इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे। Gandhi ji used as dash and dash as the chief weapons, तो यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे किस चीज़ का यूज़ किया है अगेंस्ट ब्रिटिश रूलर्स, तो ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, मतलब यह तो पहले भी मैंने क्वेश्चंस को दो क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं। The autobiography of Gandhi ji, Gandhi ji की ऑटोबायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है जो खुद से, ऑटो का मतलब होता है स्वयं, बोलते हैं ना ऑटोमेटिक, मतलब स्वयं से जो हो, बायो मतलब जीवन के बारे में, ग्राफी मीन्स लिखना। वैसे कौन से व्यक्ति, Mahatma Gandhi जो अपने जीवन के बारे में स्वयं से जो लिखे हैं वह उसका नाम क्या, उनके अपने जीवनी के बारे में जो जीवनी जो लिखे उसका नाम क्या है, तो उसका नाम बनता है माई एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ। ये सब भी Mahatma Gandhi के द्वारा लिखा गया, लेकिन ये उनकी ऑटोबायोग्राफी नहीं है, इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम बनता है my experiments with truth.
Question number 23, our forefathers did not invent machinery because, हमारे पूर्वज जो थे उन्होंने मशीनों का खोज नहीं किया, क्योंकि, क्यों नहीं किया? They knew we would become happy, क्योंकि जानते थे हम लोग खुश हो जाएंगे और उनको इस चीज़ से जलन होती थी, ऐसा कुछ नहीं था। They were jealous of us, क्या उन्हें हम सबसे जलन होता था? कुछ ऐसा जलन वलन की बातें नहीं थी। They did not like to see us in comfort, क्या उन्हें हम सबको आनंद में देखना पसंद नहीं था? नहीं सर, इसका राइट आंसर होगा they knew that we would become slaves, कि वो जानते थे यदि मशीन आ जाएंगे तो हम मनुष्य जो हैं उन मशीन के गुलाम बन जाएंगे, हम उन मशीनों के नौकर बन जाएंगे। Pharaohs were rulers of ancient, जो फारोज जो है उन्हें कहाँ का शासक कहा जाता था? एंशिएंट इजिप्ट का। इजिप्ट मतलब जिसे हम हिंदी में मिस्र देश कहते हैं, उस देश का जो है शासक जो है उसे फारोज कहा जाता था। The Gujarati equivalent for civilization means, Gujarati जो लोग हैं उनका मतलब सिविलाइजेशन, सभ्यता का मतलब क्या होता है? तो गुजराती का मतलब होता है गुड कंडक्ट, सही तरीके से बिहेव करने का, कंडक्ट करने के तरीके को ही उनके अकॉर्डिंग सिविलाइजेशन कहा जाता है। Who said, किसने ये बात कहा? I am no hater of the West, मैं वेस्ट से, मैं पश्चिमी सभ्यता से घृणा नहीं करता हूँ। तो देखो ये वेस्ट का स्पेलिंग एक्चुअली ये रॉन्ग स्पेलिंग हो गया है, ये वेस्ट ये वाला स्पेलिंग होगा। ऐसा कौन कहते हैं कि मैं वेस्ट से घृणा नहीं करता हूं? तो वेस्ट से घृणा नहीं करता हूं। यहाँ पे Mahatma Gandhi कहते हैं कि ये जो बातें जो है ये उनकी सभ्यता उन्हीं के ऊपर सूट करती है, पश्चिमी देश की सभ्यता, पश्चिमी प्रांत की सभ्यता पश्चिमी वासियों पर सूट करती है, लेकिन हम सब के ऊपर वो बिल्कुल सूट नहीं करती, हम सबको वो बर्बाद कर देगी। तो ये बात जो है हमारे Mahatma Gandhi जी ही कहते हैं। 27 क्वेश्चन नंबर, गा civilization is the state of development of a civilization जो है सभ्यता जो है उससे किस चीज़ का विकास होता है? यदि आपके अंदर सभ्यता है तो उससे किस चीज़ का विकास होता है? तो सिविलाइजेशन से एक मनुष्य का विकास होता है, न कि जानवरों का, न पक्षी का, न निर्जीव वस्तुओं का। तो सभ्यता यदि आपके अंदर है तभी तो आप लोग का सुनते होंगे कभी-कभी ना कि आप सभी की परवरिश बहुत अच्छी की गई, इसीलिए आप लोग इतनी अच्छे अच्छे बातें बोलते हो। तो सिविलाइजेशन जो है वो क्या होती है? हम सब के अंदर जो सभ्यता जो होती है वो सिखाती है मनुष्य को कि आखिर उनके अंदर कैसी विकास हो रही है। गिबॉन इज एसोसिएटेड विथ, जो गिबॉन जो सभ्यता है वो कौन से प्रांत की सभ्यता है? तो गिबॉन इटली देश की सभ्यता, इटली प्रांत की सभ्यता बनती है। यूरोपियन सिविलाइजेशन, जो यूरोपीय देश की सभ्यता है जिसे वेस्टर्न सिविलाइजेशन भी कहते हैं, पश्चिमी सभ्यता विल मीन, जिसका मतलब होगा डैश फॉर इंडिया, भारत के लिए क्या होना? तो भारतीय के लिए जो है यूरोपियन सिविलाइजेशन का मतलब होता है रुइन, वांट का मतलब चाहना। भारतीय सभ्य, भारतीय जो है यूरोपियन सिविलाइजेशन को चाहते नहीं है, जीते नहीं है, आनंद नहीं लेते, उसका मतलब हो जाएगा रुइन, बर्बाद हो जाना। तो European civilization will mean ruin for India, ruin का मतलब होता है बर्बाद हो जाना। Dash is dead against blind limitation of western civilization, कौन कहते हैं मेरी मृत्यु हो जाएगी इस तरह की जो ये जो पश्चिमी सभ्यता, पश्चिमी वासियाँ जो है इनकी तो चाहते जो है बिल्कुल कभी ख़त्म ही नहीं होती, कभी ख़त्म नहीं हो सकती, और इस चीज़ को देख के तो मुझे मृत्यु आ जाएगी। और ये बात जो है Mahatma Gandhi जी कहते हैं कि इनकी जो चाहते जो कभी ख़त्म ही नहीं होती, जिसे देख के मुझे कभी न कभी पक्का जो है मृत्यु आ जाएगी।
Simple living and high thinking is the base of simple living और हाई थिंकिंग, सादा जीवन और उच्च विचार, यह किसकी आधार है? तो ये किसी और की आधार नहीं, ये हमारी प्रांत Indian Civilization की आधार है। इस वर्ड को ध्यान रखेंगे, बेस किन की है? तो Indian Civilization की। The people of Europe learn their lessons from writing the of the man of यूरोपीय वासी जो है उन्होंने अपनी बातें सीखी, अपनी सिविलाइजेशन को सीखी। कौन से दो प्रांत से? तो ग्रीस और रोम। मैंने इससे पहले ग्रीक और रोम बोला था, अब उसी को ग्रीस, ग्रीक्स को ग्रीस में कन्वर्ट कर दिया और रोम तो वही चीज़ें हैं। तो आपके एग्जाम में दोनों ऑप्शन में आ जाए या तो कोई एक ही पूछा जाए तो ध्यान रखेंगे। द पीपल ऑफ यूरोप, यूरोपीय जनजाति सीखते हैं। यूरोपीय जनजाति किससे सीखते हैं? तो यूरोपीय सीखते हैं ग्रीस और रोम से। Next question number 33, plain living and high thinking is the motto of. अभी मैंने बोला बेस और यहाँ पे क्या गया मोटो। मोटो किन की हो, किन की थी? तो मोटो जो होगी वह बनेगी इसकी वेस्टर्न फिलोसफर। जो पश्चिमी जो फिलोसफर्स थे, दार्शनिक शास्त्र थे, उनकी यह बहुत ज़्यादा मोटो थी, आदर्श था कि मुझे भी इंडियंस की तरह बनना है। उसी वजह से जो है वो अभी आप लोग देखा होंगे ना, कभी-कभी वो लोग, अम, जो दूसरे देश के लोग आते हैं तो इंडिया में आकर के उन्हें धोती पहनने का शौक जग जाती है, उन्हें इंडिया में आकर के मंदिर में पूजा करने का शौक जग जाता है। तो इसी तरह जस्ट लाइक अभी जैसे कुछ दिन पहले जब कोरोना ख़त्म हुआ था तो न्यूजीलैंड की जो प्राइम मिनिस्टर थी वो अभी मंदिर में जाके पूजा की थी। तो उन सबको भी इंडिया की सिविलाइजेशन बहुत अच्छी लगने लगती है। सेक्रीफाइस करना मतलब अपने आप को कुछ सेक्रीफाई कर देना, सेक्रीफाइस समझ रहे हो ना, मतलब न्योछावर कर देना, इज़ द सोल एम। यह एक पवित्र लक्ष्य था हमारे किनके, तो ये हमारी पवित्र लक्ष्य जो था हमारे ऋषि मुनिगण का, यह हमारे पवित्र लक्ष्य बनते हैं। The mind is a restless, mind एक रेस्टलेस क्या है, दिमाग एक आराम विहीन चिड़िया है, बर्ड हो जाएगा। Dash were satisfied with small villages, कौन संतुष्ट थे छोटे छोटे गाँव से? तो कोई और नहीं, हमारे पूर्वज, our ancestors were satisfied with small villages. यहाँ पे Mahatma Gandhi नहीं थे, हमारे पूर्वज थे, हमारे फोर फादर्स थे जो कि संतुष्ट रहते थे किस चीज़ से, तो गाँव से बहुत संतुष्ट रहा करते थे। Civilization taught us to be more dash towards one another. Civilization हम सबको सिखाती है दूसरों के प्रति क्या ज़्यादा हो जाना, तो फ्रेंडली हो जाना, दोस्ताना जैसा हो जाना, एक दूसरे की ज़रूरत पड़ने पे मदद कर देना चाहिए। एक और क्वेश्चन इसी में देखो, अगर यहाँ पे पहले लिख देता has, has civilization taught us to be more dash towards one another, तो यहाँ पे आपका आंसर बनता एनिमी। क्या हम सबको सिविलाइजेशन सिखाती है एक दूसरे के प्रति ज़्यादा दुश्मन हो जाना, क्या एंग्री हो जाना, गुस्सा होना, तो है यहाँ पे आपका राइट आंसर बनता एनिमी टुवर्ड्स वन अनदर। नहीं, दुश्मन नहीं होना है, हम सबको यहाँ पे दोस्ती के साथ रहना है, ऐसा कुछ नहीं करना है। The distinguishing characteristics of modern civilization is our indefinite multiplicity of wants. ये लाइन जो है आपको पूछा जा रहा है, ये लाइन कहाँ से उठाई गई है, मैं आपको इसका हिंदी समझाता हूँ। The distinguishing characteristics of modern civilization, जो आधुनिक जो सभ्यता का जो ये जो लक्षण जो है, जो उनकी जो जो उसको बांटा गया है is our indefinite multiplicity of our wants, जो आधारित है, किस चीज़ पे आधारित है, अनगिनत चाहतों पे आधारित है। ये लाइन कहाँ से उठाई गई है, तो ये लाइन उठाई गई है Indian Civilization and Culture से, जिसको लिखे हैं Mahatma Gandhi जी। दो लाइन और है, आफ्टर ऑल, इस सब के बावजूद there is something in Hinduism, Hindu धर्म में कुछ न कुछ तो ऐसा था that has kept it alive up till now, कि जो भारतीय सभ्यता को जो अभी तक वो जीवित रखी है हिंदुइज्म धर्म। तो ये भी लाइन कहाँ की है, तब ध्यान रखेंगे Indian Civilization and Culture की। लिखी किन के द्वारा गई है, Mahatma Gandhi के द्वारा, जो एक प्रकार का क्या है, एक प्रकार का एसे है, जिनकी ऑटोबायोग्राफी क्या बनती है, माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ बनती है। नेक्स्ट इसी की लाइन, आई बिलीव दैट, मुझे विश्वास है, the civilization India has evolved is not to be beaten in the world. मुझे विश्वास है कि भारत की जो सभ्यता है उसे विश्व की कोई और सभ्यता उसे पराजित नहीं कर सकती, उसे हरा नहीं सकती, उसका पीछा नहीं कर सकती है। ये भी लाइन कहाँ की है, इंडियन सिविलाइजेशन की। Our ancestors enjoy dash rule, हमारे पूर्वज कौन से रूल को एंजॉय करते थे, तो ट्रू होम रूल जो है वो उसे जो है एंजॉय करते थे। यूरोपियन सिविलाइजेशन प्रोपोगेट्स, जो भा-, यूरोपीय सिविलाइजेशन है, जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है, मैं यहाँ पे वेस्टर्न सिविलाइजेशन भी लिख दूँ, आपके बुक में ये सब क्वेश्चन भी आता है करके। तो वेस्टर्न सिविलाइजेशन, जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है, वह सभ्यता जो है वह प्रोपोगेट करती है, फैलाती है, प्रचार प्रसार करती है किस चीज़ को, तो इमोरलिटी को और नैतिकता को। मॉरलिटी का मतलब तो नैतिकता होता है, और इंडियन सिविलाइजेशन किस चीज़ को फैलाती है, तो मोरल बीइंग को। मैंने बोला था ना, तो मोरल बीइंग्स को इंडियन सिविलाइजेशन फैलाती है। और यूरोपियन सिविलाइजेशन किस चीज़ को फैलाती है, वेस्टर्न सिविलाइजेशन, तो इमोरलिटी और नैतिकता को। गाइस आई थिंक ये आपका लास्ट हो गया। Thank you for watching this video. यदि आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ गाइस शेयर करना ना भूलें।